दुबई का पाँच दिन की ट्रिप के लिए कितने पैसे करने पड़ते हैं खर्च, चलिए बताते हैं। नमस्कार, मैं हूं प्रिया झा और आप देख रहे हैं UAE Khabar. अभी क्रिसमस और नए साल की छुट्टियां आने वाली है। ये छुट्टियां हमेशा ही मज़ेदार और यादगार बनाने के लिए सभी लोग कहीं ना कहीं घूमने जाने का प्लान करते हैं। अगर आप इस बार विदेश घूमने का प्लान कर रहे हैं तो दुबई एक बेस्ट डेस्टिनेशन हो सकता है, क्योंकि दुबई अपनी यूनिक और शानदार आर्किटेक्चर के लिए जाना जाता है। दुबई का सबसे बड़ा अट्रैक्शन दुनिया की सबसे ऊंची एक मंजिला इमारत बुर्ज खलीफा है। इसे देखने का हर किसी का मन करता है। अभी का मौसम वहाँ घूमने के लिए शानदार है। दिन का औसतन तापमान 25 से 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास बना रहता है, जो वहाँ घूमने के लिए बिल्कुल सही है। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि दुबई जाने में खर्च ज़्यादा होगा, पर ऐसा नहीं है। आप कम पैसे खर्च करके दुबई घूमने का एक्सपीरियंस ले सकते हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कि अगर आप अगर आप पाँच दिन के लिए dubai trip पर जाएंगे तो आपको कितना खर्च लगेगा। बता दें, दुबई घूमने के लिए आपको पांच चीज़ों पर खर्च करना पड़ेगा। वो है flight ticket, hotel booking, food, transportation, entertainment और tourism. Flight ticket, hotel bookings आप ट्रिप सवारी के माध्यम से भी कर सकते हैं। ऐसे आपको कम पैसे में अच्छी सर्विस मिलेगी। बता दें, हवाई जहाज का किराया आने जाने के लिए दुबई के लिए इकोनॉमिक क्लास का टिकट तकरीबन पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार रुपये दो तरफ के टिकट का खर्च होता है। अगर आप प्रीमियम या इकोनॉमी और बिजनेस क्लास का टिकट लेते हैं तो ये ज़्यादा महंगा पड़ सकता है। दूसरा है होटल में ठहरना। अगर आप दुबई जाकर थ्री स्टार होटल में रहते हैं तो प्रति रात के हिसाब से आपको कमरे का किराया चार हज़ार से पाँच हज़ार रुपये तक देना पड़ता है। नॉर्मल होटल भी दो हज़ार से तीन हज़ार तक पेमेंट मांगता है। पैसे बचाने के लिए आप शारजाह का टिकट और होटल भी चेक कर सकते हैं। शारजाह और दुबई सिर्फ दस मिनट का टैक्सी से फासला है, पर बहुत से पैसे आप वहां पर रहकर बचा सकते हैं। अगला है खाना पीना यानी कि फूड। रोजाना करीब दो हज़ार रुपये प्रति व्यक्ति खर्च आपको फूड पर आएगा। वहीं स्थानीय आवाजाही और ट्रांसपोर्टेशन का खर्च करीब आपको एक हज़ार से पंद्रह सौ रुपये तक प्रतिदिन पड़ेगा। वहीं मनोरंजन और टूरिज्म पर किया जाने वाला अनुमानित खर्च दस हज़ार से पंद्रह हज़ार तक हो सकता है, क्योंकि आप इसमें कई जगह घूम सकते हैं, जैसे बुर्ज खलीफा हो गया, कई सारे राइड्स हैं, आप उसके मज़े भी दुबई में ले सकते हैं। वहीं कुल मिलाकर तकरीबन पचास हज़ार से साठ हज़ार रुपये के आसपास खर्चा आ सकता है। वहीं आपको बता दें, आप ट्रिप सवारी के थ्रू भी ये टूर पैकेज को एक्सेप्ट कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसमें भी आपको काफ़ी बेनिफिट देखने को मिलेगा।
संयुक्त अरब अमीरात में इन लोगों पर लगेगा 500 दिरहम का जुर्माना। संयुक्त अरब अमीरात में 500 दिरहम का जुर्माने की चेतावनी दी गई है। आपको बता दें कि पुलिस ने चेतावनी दी है कि पैदल यात्री की रोड क्रॉस करने वाली जगह पर गाड़ी को ना रोके। क्रॉसिंग पर कारों को रोकना एक उल्लंघन की श्रेणी में आता है, जिसके लिए मोटर चालकों को 500 दिरहम का जुर्माना देना पड़ सकता है। अजमान पुलिस ने सोशल मीडिया पर एक चेतावनी पोस्ट की है, जिसमें मोटर चालकों से पैदल चलने वालों की सुरक्षा को ध्यान रखने का आग्रह किया है। पोस्ट में मोटर चालकों से कहा गया है कि वे पैदल यात्री क्रॉसिंग पर अपने वाहन ना रोकें। पुलिस ने ड्राइवरों को याद दिलाया है कि उल्लंघन पर 500 दिरहम का जुर्माना लगाया जा सकता है। वहीं इसके अलावा आपको बता दें कि अगर आप यूएई में सिविल डिफेंस व्हीकल के रास्ते में बाधा डालते हुए पकड़े जाते हैं तो आप पर पचास हजार दिरहम का जुर्माना लगाया जा सकता है। संयुक्त अरब अमीरात में पचास हजार दिरहम का जुर्माना लगेगा। प्राधिकरण ने नागरिक सुरक्षा वाहनों में बाधा डालने पर जुर्माने की याद दिलाई है लोगों को। प्रवेश में बाधा डालना और नागरिक सुरक्षा वाहन के लिए गोदामों के बीच पर्याप्त जगह न छोड़ना या इन क्षेत्रों तक पहुंच में इस तरह से बाधा डालना कि उनकी कार्य क्षमता बाधित हो जाए, उल्लंघन के श्रेणी में आता है और इसके परिणाम स्वरूप पचास हजार दिरहम का जुर्माना लगाया जा सकता है। बता दें कि अबू धाबी सिविल डिफेंस ने गोदामों और दुकानों के मालिकों को यूएई नियम 2012 का संकल्प संख्या 24 और परिसर में सुरक्षा और निवारक उपायों के उल्लंघन से जुड़े जुर्माने की याद दिलाई है। जुर्माना लगाए जाने के बाद अपराधियों को एक निर्दिष्ट समय सीमा के भीतर गलती को सुधारने के निर्देश प्राप्त होंगे। बता दें, अनुपालन न करने पर उनके लाइसेंस निलंबित कर दिए जाएंगे। यूएई के मोटर चालक जो आपातकालीन एम्बुलेंस और पुलिस वाहनों को रास्ता नहीं देते हैं, उन्हें तीन हजार दिरहम का जुर्माना भरना पड़ता है। बता दें, उल्लंघन करने वाले ड्राइवरों पर छह ट्रैफिक पॉइंट्स भी लगाए जाएंगे और उनकी कारों को 30 दिनों के लिए जब्त कर लिया जाएगा। वहीं इमरजेंसी आपदाओं, संकटों और बारिश के दौरान और बाढ़ग्रस्त घाटियों में अधिकारियों को यातायात को नियंत्रित करने और बचाव वाहनों को बाधित करने वाले ड्राइवरों पर एक हजार दिरहम का जुर्माना लगाया जाएगा। साथ ही चार ब्लैक पॉइंट्स भी उसे दिए जाएंगे और वाहनों को 60 दिन के लिए जब्त कर लिया जाएगा। पहले अधिकारियों ने निवासियों को याद दिलाया था कि आपातकालीन वाहनों को रास्ता न देने की वजह से दुर्घटना या आग के स्थानों पर पहुंचने में देरी होती है, इसीलिए ऐसा ना करें। तो ये थी तमाम जानकारी। बने रहिए ऐसी खबरों के लिए UAE Khabar पर।
सिर्फ अपने पासपोर्ट की मदद से चेक करें अपने uae visa की स्टेटस। कई लोग जो यूएई में जाते हैं, वहां रहते हैं, भूल जाते हैं कि आखिर उनकी वीज़ा की एक्सपायरी डेट क्या है। बता दें कि जब भी किसी प्रवासी का वीज़ा समाप्त हो जाता है तो उसे अपना वीज़ा रिन्यू कराना पड़ता है। वहीं अगर प्रवासी वीज़ा रिन्यू नहीं कराता है तो उस पर जुर्माना लगाया जाता है और उसे देश से निकाल भी दिया जाता है। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसे प्रत्येक संयुक्त अरब अमीरात निवासी को वीज़ा के प्रकार के आधार पर हर साल या शायद तीन साल में गुजरना पड़ता है, जबकि अधिकांश प्रवासियों को वो महीना याद ही नहीं रहता जब उनका रेसिडेंसी वीज़ा समाप्त होने वाला हो। प्रवासियों को आमतौर पर तारीखें याद नहीं रहती। फिर जैसे जैसे महीना करीब आता है, वीज़ा की वैलिडिटी की जांच करने के लिए पासपोर्ट के पन्ने पलटना लोगों के लिए काफ़ी आम बात है। लेकिन कई लोग हमेशा अपना पासपोर्ट अपने साथ नहीं रखते हैं, है ना? तो फिर उन्हें क्या करना चाहिए? आपको अपने निवास वीज़ा की वैलिडिटी की जांच करने के लिए बस अपना पासपोर्ट नंबर और पासपोर्ट की समाप्ति तिथि आवश्यकता होगी। समाप्ति तिथि यानी कि एक्सपायरी डेट की आवश्यकता होगी। इसीलिए अगर आपके पास अपने पासपोर्ट की फ़ोटोकॉपी है या स्कैन किया हुआ एडिशन आपके फ़ोन में है, तभी भी आपका काम चल जाएगा। पहचान और नागरिकता के लिए संघीय प्राधिकरण अपनी वेबसाइट के माध्यम से यह सेवा प्रदान करता है। कोई निवासी यह सत्यापित करने के लिए पासपोर्ट जानकारी दर्ज करा सकता है कि क्या वीज़ा अभी भी वैलिड है और साथ ही यह जांच कर सकता है कि जारी किया गया वीज़ा ऑथेंटिक है या नहीं। निवासी इस आधिकारिक सरकारी वेबसाइट के माध्यम से वीज़ा की वैलिडिटी की जांच भी कर सकते हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कि स्टेप बाय स्टेप गाइड की कैसे आप अपना वीज़ा वैलिडिटी चेक कर सकते हैं, वो भी पासपोर्ट के माध्यम से। पहला स्टेप है कि आपको सबसे पहले एक लिंक पे जाना होगा जो है smart services dot I C A dot G O V dot A E. Step two है कि पासपोर्ट इंफॉर्मेशन रेडियो बटन को आपको इस लिंक पर जाने के बाद चुनना होगा। स्टेप थ्री में या तो रेजिडेंसी या फिर वीज़ा आपको सेलेक्ट करना होगा। वहीं स्टेप फोर की बात करें तो पासपोर्ट नंबर और पासपोर्ट की एक्सपायरी डेट आपको दर्ज करनी होगी। स्टेप फाइव में दाईं ओर ड्रॉप डाउन से राष्ट्रीयता दर्ज करना होगा। फिर बाईं ओर बॉक्स पर एक संबंधित नंबर आपको दिखाई देगा। स्टेप सिक्स में आपको कैप्चा चेक बॉक्स चुनना होगा और उस पर सर्च पर क्लिक करना होगा। पेज अब आपकी डेट ऑफ एक्सपायरी के साथ आपके वीज़ा के डिटेल्स को शो कर देगा। तो अगर आप यूएई में रहते हैं तो अपने वीज़ा के एक्सपायरी डेट का ज़रूर ख्याल रखें, क्योंकि अगर आपका वीज़ा एक्सपायर हो जाता है और आप उसे तीस दिनों के भीतर ही रिन्यू नहीं कराते हैं तो आपको भारी भरकम जुर्माना भुगतना पड़ सकता है। तो ये थी तमाम जानकारी। बने रहिए ऐसी खबरों के लिए UAE Khabar पर।